हेलो बच्चों, नमस्कार। चलिए शुरू करते हैं 11.3 Exercise class ninth mathematics का Surface area and Volume का चैप्टर हमारा चल रहा है। 11.3 से पहले के 11.1, 11.2 की वीडियो डल चुकी है। तो ये हमारा 11.3 में क्वेश्चन नंबर 5, चार क्वेश्चन पिछले वीडियो में हमने कवर कर लिए थे। तो मेरा नाम है रविशंकर और आपका इस प्यारे से यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। चलिए बच्चों शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 से। कहता है कि अ कॉनिकल पिट, पिट मतलब क्या होता है बेटा, गड्ढा। तो कॉनिकल पिट है, उसका जो डायमीटर दिया हुआ है, ये जो टॉप का डायमीटर है दैट इज़ 3.1 मीटर, और जो इसका गहराई है, तो बच्चों गहराई मतलब ये इसकी हाइट होगी, ये 12 मीटर है, और ये जो डायमीटर है बच्चों ये है 3.5 metre. Okay, what is its capacity in kilolitre. तो बेटा कैपेसिटी निकालना है किलो लीटर में, लीटर में कैपेसिटी निकाल लेंगे, सिंपल सी चीज़ है, आराम से कर लेंगे। तो कैपेसिटी का मतलब होता है Volume, Volume का फार्मूला होता है one by three pi R square H, सब कुछ है हमारे पास। देखो डायमीटर है 3.5 मीटर, तो बच्चों रेडियस कितना हो जाएगा, इसको हाफ कर दीजिए आप, 3.5 बाई में 2 मीटर, डेसिमल हटाइए, जीरो लगाइए, और 5 के टेबल में 4 पे ये कटेगा, ये 7 पे कटेगा, तो seven by four metre we have the radius, ठीक है। और बच्चों हाइट भी हमारे पास है ही 12 मीटर। नाउ कैपेसिटी, कैपेसिटी निकालनी है। कैपेसिटी को Volume भी कहते हैं, और Volume का फार्मूला होता है कोन का one by three pi R square H. तो ध्यान से देखो, वन बाई थ्री पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर बच्चों सेवन बाई फोर है, दो बार लिख लो, स्क्वायर है ना क्योंकि, और एच है 12, ठीक है। तो सिंपल देखो, जो कट रहा है वो काट देते, 7 के टेबल में कटेगा, 4 के टेबल में 3 पे कटेगा, और 3 के टेबल में ये पूरा कटेगा। तो ये ऊपर में बचा 12 और 7, नीचे में 4, अच्छा 22 और 7 नीचे में 4, ये 2 के टेबल में 11 पे जाएगा, तो 11 सेवन जा सेवेंटी सेवन अपॉन में 2 मीटर क्यूब, मीटर क्यूब। अच्छा बच्चों देखो, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि यार 1 मीटर क्यूब जो होता है ना वो 1000 लीटर होता है, ये आपको याद रखना है। और 1 सेंटीमीटर क्यूब जो होता है वो 1 एम एल होता है, ये भी आपको याद रखना है। मीटर क्यूब को लीटर में कन्वर्ट करना है तो आपको 1000 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। 77 अपॉन में 2 इंटू में 1000 लीटर। अच्छा बच-, बच्चों देखो, किलो लीटर में आंसर देना है तो अगेन फिर 1000 से डिवाइड हो जाएगा, तो ये वाला 1000 वाला टर्म तो हट ही जाएगा, तो डायरेक्टली किलो लीटर हो गया 77 बा-, बाय में 2 किलो लीटर, किलो लीटर, क्योंकि लीटर को किलो लीटर में करने के लिए 1000 से डिवाइड कर दोगे तो आंसर आ गया आपका ये वाला। इसको डिवाइड कर दो तो ये आ गया 38.5 किलो लीटर, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 5 था, इजी सा क्वेश्चन था, ज़्यादा मुश्किल नहीं था और कम ही टाइम में हो गया ये।
बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बच्चों क्या है, volume of right circular cone. आपको Volume गिवन है बच्चों, पहले Volume दे रखा है nine eight five six centimetre cube, right, और डायमीटर दिया हुआ है, डायमीटर दिया हुआ है ट्वेंटी एट सेंटीमीटर। तो डायमीटर से आप इजीली रेडियस फाइंड आउट कर लोगे। जब भी आपको डायमीटर दिया हो ना तो रेडियस आप तुरंत लिख लो। डायमीटर को हाफ करोगे तो रेडियस मिल जाएगा, डायमीटर को हाफ करोगे तो रेडियस मिल जाएगा। तो रेडियस हमने निकाल लिया, Volume आ गया और रेडियस आ गया। अब हमें क्या निकालना है, इसमें तीन चीज़ें निकालनी है, हाइट निकालनी है कोन की, स्लांट हाइट निकालनी है और कर्व Surface area कोन निकालना। ना देखो फर्स्ट पार्ट देखते हैं। तो Volume का फार्मूला तो one by three pi R square H, ये है nine eight five six, one by three pi की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर स्क्वायर करना है तो fourteen into fourteen, fourteen into fourteen और एच जो है, एच कितना है, एच हमें निकालना है फर्स्ट में, फर्स्ट में वही हाइट ही निकालनी है, हाइट ऑफ द कोन। तो हाइट निकल जाएगा यहाँ से। सॉल्व कर लेते हैं बच्चों। देखो सेवन के टेबल में ये टू पे जाएगा और बाकी ये जो न्यूमरेटर में वो डिनोमिनेटर में आ जाएगा, जो डिनोमिनेटर में वो न्यूमरेटर में हो जाएगा, राइट। तो देखो एच इक्वल टू में क्या आ गया, three into nine eight five six upon twenty two into two into forty. देखो बच्चों इसको ज़रा चेक कर लेते हैं। देखो टू के टेबल पे तो ये कट रहा है बड़े आराम से, टू फोर जा, टू नाइन जा और टू टू जा, फिर टू एट जा, ठीक है। उसके बाद देखो ये सेवन के टेबल में कट रहा है, थोड़ा सा मैं खुला खुला लिख लेता हूँ, ऐसे में ज़्यादा कंजेस्टेड हो रहा है ये। थ्री इंटू में four nine two eight upon twenty two into fourteen. देखो सेवन के टेबल में टू पे ये कटेगा, सेवन सेवन जा और फिर, अ, टू छोटा है सेवन से तो इसलिए जीरो लग जाएगा, और फिर ट्वेंटी एट सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ठीक है। उसके बाद देखो टू के टेबल में फिर से ये कट ही रहा है, टू थ्री जा, टू फाइव जा, टू टू जा। चेक कर लेते क्या ये ग्यारह के टेबल से कट रहा है क्या, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, और इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री और टू बचे, हाँ कटेगा, इलेवन टू जा इलेवन थ्री और फिर टू इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, टू के टेबल में सिक्सटीन पे कटेगा। तो बेटा देखो एच की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री इंटू में sixteen that is forty eight, centimetre, ये हमारी हाइट आ गई, ठीक है। अब जैसे हमें स्लांट हाइट निकालना है तो स्लांट हाइट के लिए एक फार्मूला होता है, अगर आपको याद हो तो एल स्क्वायर बराबर R square plus H square.
तो एल की वैल्यू कितनी है हमारे पास, एल की वैल्यू अच्छा निकालनी है, L square, R square value हो गया, ये फोर्टीन का स्क्वायर हो जाएगा, तो फोर्टीन स्क्वायर। एच हमने अभी अभी निकाला है तो फोर्टी एट का स्क्वायर, फोर्टीन का स्क्वायर तो ये डायरेक्टली होता है टू फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, टू फिफ्टी सिक्स सॉरी ये वन नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, और फोर्टी एट का स्क्वायर होगा, इसको आप मल्टीप्लाई कर लेंगे तो मैं डायरेक्ट निकाल देता हूँ सिक्सटी फोर और बत्तीस, देखो ये वैल्यू आएगी, और बच्चों इसको ऐड कर दोगे ना तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, और जब आप इसका स्क्वायर रूट करोगे अंडर रूट ट्वेंटी फाइव हंड्रेड तो एल की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फिफ्टी आ जाएगी। स्लांट हाइट निकल गया ना। थर्ड पार्ट में इन्होंने आपसे पूछा है इसका कर्व Surface area, तो कोन का बच्चों कर्व Surface area का फार्मूला क्या होता है, पिछली एक्सरसाइज में आपने याद किया होगा, ये होता है पाई आर एल। पाई हो गया twenty two by seven, R की वैल्यू है फोर्टीन और एल हमने निकाला अभी अभी पचास, सेवन टू जा तो ट्वेंटी टू इंटू में हंड्रेड, तो ये आ गया twenty two hundred centimetre square, ये चीज़ आ गई हमारी, ठीक है। तो ठीक है, आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप अपने एग्जाम बुक में मार्क कर लेना। Question number seven and question number eight is very important. देखो एक, अ, राइट ट्रायंगल है, ठीक है, right triangle A B C with side, तो राइट ट्रायंगल है ये हमने बनाया, ये देखो इस तरीके से ये हमने बनाया, अ, ए बी सी, जिसमें से एक साइड है थर्टीन, ऑब्वियसली जो सबसे बड़ी वाली साइड होगी, और दो साइड्स है, एक है फाइव और एक ट्वेल्व, ठीक है, एक फाइव है एक ट्वेल्व है, तो इधर मैं ट्वेल्व ले लेता हूँ और इधर मैं फाइव ले लेता हूँ। इसमें कहता है कि इसको ना जो ट्वेल्व सेंटीमीटर वाली साइड है, जो ये वाली जो साइड है, इसके अराउंड आपको रिवॉल्व करना है। तो जैसे कि ये हमारी साइड होगी तो इसको आप रिवॉल्व करोगे ऐसे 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 रिवॉल्व करोगे, ठीक है, इस तरीके से। तो इससे क्या बनेगा, ये देख रहे हो, ये कोन बनाएगा, एक कोन का फॉर्मेशन करेगा ये। तो जिसमें ये वाली साइड इसके अलोंग रिवॉल्व करना है और ये जो साइड है ये, ये एल का काम करेगा, और जब इसको रिवॉल्व करोगे तो ये फ्लिप होके इधर आएगा, और ये पूरा का पूरा ये नीचे में ये सर्कल का फॉर्मेशन करेगा, तो इस तरीके का एक कोन बनेगा। तो ये जो चीज़ थी जो कि ये ए और बी थी, ये तो अब हाइट का काम करेगा इस कोन के लिए, दैट इज़ ये 12 सेंटीमीटर। और ये जो चीज़ थी ये, ये इस कोन के लिए रेडियस का काम करेगा, और ये जो चीज़ है ये स्लांट हाइट का काम करेगा। ठीक है, ये किसका काम करेगा, स्लांट हाइट का। ओह सॉरी, ये आपको दिख नहीं रहा था। देखो ये हाइट का काम कर रहा है और ये स्लांट हाइट का काम कर रहा है, रेडियस का काम कर रहा है और ये स्लांट हाइट का काम कर रहा है। अब आप देख लो, simply find the volume of the solid obtained. तो Volume ऑफ कोन ही निकलेगा basically. Volume of cone formula होगा one by three pi R square H, one by three twenty two by seven five into five into twelve. तीन के टेबल में फोर पे कटेगा, बाकी कुछ नहीं कट रहा। आप मल्टीप्लाई करिए, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड और हंड्रेड इंटू ट्वेंटी टू तो twenty two hundred upon seven. इसको डिवाइड कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा। और ये सेंटीमीटर में है चीज़ें, ठीक है, ये सारी चीज़ें सेंटीमीटर में, तो यूनिट आ जाएगी सेंटीमीटर क्यूब। सो <clears throat> सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, वन इधर बचा, सेवन वन जा, फिर थ्री, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फिर टू जीरो सेवन टू जा, फिर सिक्स सेवन एट जा, ठीक है, centimetre cube. Now question number eight करते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर एट में देखो सब कुछ सेम है, इसी क्वेश्चन की तरह है। उसमें ये बोला है कि जो फाइव सेंटीमीटर है ना, इसके अक्रॉस आपको रोटेट करना है। तो अब जो रोटेशन ये ऐसे होगा, ये ऐसे, ठीक है, ध्यान दो बच्चों, ये देखो इधर देखो, इस ए को पकड़ के आपको ऐसे लेके आना है। दैट मीन्स कि ये देखो ये वाली जो चीज़ है ये बी और सी, इस बार ये हाइट का काम करेगा, और ये वाली जो लेंथ है ये तो पहले भी एल ही थी और अभी भी लेंथ एल है, और ये पॉइंट को उठा के इधर रख देना है। ये लो, ये ऐसा हो गया और ये हमारा कोन बन जाएगा ऐसे, ठीक है। तो ये हो गई हाइट कितनी है, फाइव सेंटीमीटर, और रेडियस इस बार जो है ये ट्वेल्व सेंटीमीटर वाला हो जाएगा। देखो रेडियस हो जाएगा इस बार ट्वेल्व सेंटीमीटर, हाइट हो जाएगी फाइव सेंटीमीटर, और एल बेटा अभी भी थर्टीन सेंटीमीटर ही रहेगा। तो हम Volume निकालेंगे, one by three pi R square H, one by three pi R square H. तो one by three pi twenty two by seven, R की वैल्यू होगी ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व और एच की वैल्यू होगी फाइव। तो तीन के टेबल में फोर पे कटा, और इस बार देखो ये कटेगा ही नहीं, एट्टी एट इंटू में सिक्सटी, upon seven centimetre cube. अब इसको ज़रा मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा। एक स्टेप और बढ़ा देता हूँ इसका। एट सिक्स जा फोर्टी एट, सिक्स एट जा forty eight, four carry forty eight और फोर फिफ्टी टू, ये हमारा आंसर आ गया। नाउ रेशियो पूछा है कि क्वेश्चन नंबर सेवन में और क्वेश्चन नंबर एट में जो Volume निकला है उसका रेशियो। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में Volume कितना था, ये डेसिमल वाला नहीं लूँगा, ये वाला ले लेता हूँ मैं, ट्वेंटी टू हंड्रेड अपॉन में सेवन, और यहाँ पर फिर five two eight zero upon में सेवन। आपको एक चीज़ बचपन में बताई गई होगी कि जब डिनोमिनेटर में फ्रैक्शन हो तो अगर ऊपर करोगे तो ये चेंज हो जाता है, ये कुछ ऐसा हो जाता है, फिर न्यूमरेटर बिकम्स डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर बिकम्स न्यूमरेटर। तो इजी है बच्चे, ये देखो ये कट जाएगा और एक जीरो से एक जीरो और कट जाएगा, तो simply now it becomes two two zero upon में फाइव टू एट। देखो इलेवन के टेबल से अगर हम देखें तो इलेवन के टेबल में ये टू पे जाएगा और ये जाएगा इलेवन फोर जब फोर्टी फोर एट, इलेवन एट जा एटी एट। ना अभी भी जैसे फोर के टेबल में ये फाइव पे जा रहा है और फोर के टेबल में ये चला जाएगा बेटा फोर वन जा फोर टू जा, तो ratio is five by twelve, that is five ratio twelve. ये Volume का रेशियो हमारा फाइनल आया। This is the question number eight. Now the last question of exercise 11.3, now then it becomes finished. तो करते हैं ज़रा क्वेश्चन नंबर नाइन को, और इस वीडियो का ये आखिरी वीडियो रहने वाला है, इस वीडियो का ये आखिरी क्वेश्चन रहने वाला है, देन हम इसको फाइनलाइज करेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन, देखो बच्चों ये क्या, a heap of wheat is in the form of cone. देखो ये है, ये हीप है, ये गेहूँ का ढेर है, हीप ऑफ वीट मतलब गेहूँ का ढेर, कोन के शेप में है और जिसका डायमीटर जो है ना ये, ये बच्चों ये टेन पॉइंट फाइव मीटर है, टेन पॉइंट फाइव मीटर है, और जो इसकी जो हाइट है वो देखो वो कितना है, थ्री मीटर है, ठीक है। ये, आ, डायमीटर दिया हुआ, हाइट, हीप ऑफ वीट है ये। ओके, फाइंड इट्स Volume, इसका Volume निकाल लेना है। The heap is to be covered by canvas to protect it from rain. तो कह रहा है कि कैनवस कितना चाहिए, तो पहले पार्ट में तो Volume निकालना है सिंपली, और उसके बाद कह रहा है कि यार इसको अगर ढकना है तो कैनवस कितना रिक्वायर है, तो इन दैट केस हमें कर्व Surface area निकालना पड़ेगा। तो इसमें वैसे पार्ट तो नहीं दिया हुआ है, बट मैं पार्ट के फॉर्म में कर रहा हूँ। पहले पार्ट में Volume निकाल रहा हूँ मैं।
Volume का formula one by three pi r square h. अब जरा देखो हमारे पास आर है, हाँ है, एच है, एच भी है, तो आराम से हो जाएगा। आर जो है ये इसका आधा हो जाएगा। देखो आर की वैल्यू हो जाएगी ten point five by two, ten point five by two, और एच की वैल्यू है थ्री, एच की वैल्यू है थ्री। तो फिर आराम से यहाँ पे ये हो जाएगा वन बाय थ्री पाई है twenty two by seven, R की value ten point five by two, दो बार radius ten point five by two और एक बार हाइट है तीन मीटर। अब बस इसको क्या करना है, बड़े सावधानी से देखो, डेसिमल हटाओ जीरो लगाओ, डेसिमल हटाओ जीरो लगाओ। सेवन के टेबल में ये देखो सेवन वन जा और सेवन, ये सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। और देखो बच्चों ये तीन के टेबल से तीन हटाई दो यहाँ से, देखो ऊपर में क्या बचा twenty two, fifteen, one zero five, नीचे क्या बचा ट्वेंटी ट्वेंटी, फाइव थ्री जा फाइव फोर जा, फाइव फोर जा फाइव ट्वेंटी वन जा, राइट, टू टू जा टू इलेवन जा। अब जरा देखो क्या बचा, इलेवन थ्री जा thirty three into twenty one और नीचे में एट। बस इसको मल्टीप्लाई करके डिवाइड कर देंगे एट से। तो आप यहाँ पे देखो ट्वेंटी वन को थर्टी थ्री से मैं करने जा रहा हूँ, थ्री वन जा थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री टू जा six, three nine six, six ninety three को डिवाइड करना है एट से, एट एट जा sixty four, five three, eight six जा forty eight, five point zero, eight six जा फोर्टी एट, टू। तो बच्चों eighty six point six centimetre cube इसका आंसर आ गया Volume का। नाउ अब हमें निकालना है कर्व Surface area. तो एक चीज़ का ध्यान दो बच्चों, कर्व Surface area निकालने के लिए हमें स्लांट हाइट चाहिए और स्लांट हाइट हमें गिवन नहीं है यहाँ पर, तो स्लांट हाइट निकालेंगे। ध्यान से देखो स्लांट हाइट का फार्मूला क्या होता है, एल स्क्वायर बराबर R square plus H square. ध्यान से देखो इधर, ये फर्स्ट पार्ट हो गया इसका। आर की वैल्यू है ten point five by two, point हटाओ जीरो लगाओ, और फाइव फोर जा और फाइव टू जा वन जा, तो ट्वेंटी वन बाय फोर जो है वो रेडियस है आपका, ठीक है। तो ट्वेंटी वन बाय फोर का स्क्वायर हो जाएगा और एच जो है वो थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। ट्वेंटी वन का square four four one, four का स्क्वायर सिक्सटीन, नाइन का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर नाइन, तो फोर फोर वन एलसीएम ले लिया सिक्सटीन, प्लस में nine into sixteen, nine into sixteen, तो ये होता है आपका वन वन फोर्टी फोर। इसको ऐड कर देंगे बच्चों तो ये हो जाएगा five hundred eighty five, five hundred eighty five upon में सिक्सटीन, ये एल स्क्वायर की वैल्यू है। अब इसको और भी फर्दर सॉल्व करेंगे, 585 के फ्रैक्शन बना लेता हूँ मैं, प्राइम फैक्टर 585 के प्राइम फैक्टर 5 के टेबल पर जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, तीन, पाँच सत्ते पैंतीस। तो एक्चुअली 117 थ्री के टेबल में जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, टू थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, और फिर से ये 13 के टेबल में जाएगा और 13 एक प्राइम नंबर है तो नहीं जाएगा, सिर्फ इसका एक ही पेयर है। तो बच्चों एल की वैल्यू हो जाएगी थ्री रूट थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव अपॉन में ये 16 का स्क्वायर रूट 4। तो एल की वैल्यू ये आ गई। तो कह सकते कि ये करना थोड़ा सा मुश्किल है इस बारी, तो उस चीज़ का ध्यान रखिएगा और ये कैलकुलेशन वगैरह आप रफ में कर सकते हैं सो दैट कि चीज़ें नीट एंड क्लीन लगे। ओके बच्चों, तो ये एल आ गया हमारा। नाउ कर्व Surface area या फिर, अ, एरिया ऑफ कैनवस रिक्वायर्ड बराबर पाई आर एल। पाई की वैल्यू twenty two by seven, R की वैल्यू ये देखो यहाँ पे निकाला था ट्वेंटी वन बाई फोर, और एल की वैल्यू ये रही three root sixty five upon में फोर। तो सेवन के टेबल में तीन पे कटेगा और टू टू जा टू इलेवन जा, तो इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, थ्री जा नाइन्टी नाइन, सिक्सटी फाइव अपॉन में एट सेंटीमीटर स्क्वायर कैनवास हमें चाहिए। सेंटीमीटर स्क्वायर नहीं, मीटर स्क्वायर, ठीक है। ये भी आपका क्या होगा, आई थिंक ये मीटर में था तो ये भी आपका मीटर में हो जाएगा, एस एवरीथिंग इज इन मीटर। तो ये आपका जो है कैनवास रिक्वायर्ड है और ये हमारी Volume आ गई 86.6 metre cube this, uh, heap of, uh, wheat, ठीक है। तो ये आपका Exercise 11.3 यहाँ पर फिनिश होता है। Thank you so much.